तो चार थे उनकी पुत्र, नेत्र बाहदुर शिक्षक थे फिर अंतमे सिक्षा मेनिस्टेटर हुए उस राष्ट के, नेत्र बाहदुर की पुस्तके भी हैं, देश विदेश भी घूमे थे, मीन बाहदुर दूसरे नंबर के थे वो जज थे, अंतमे सुप्रिम कोड के जज ह हुए वहां के, और वह सलाकार हुए, जो अंतिम में निरणे राजा करता हैं, किसी मौत की सजा हुई, तो लोग अप्लिकेशन देते हैं, तो राजा माफी करे की न करे, उसके सलाकार अंतमे थे, मेन बाहदुर थापा और साद सुभाव के थे, उनकी मेज पर कचहरी में भ कोई दूसरे जगह पर उनको नहीं समझ सकता था कि इतने बड़े पोष्ट पर हैं, देह से तो गोरे दिब बड़े थे, लेकिन बहुत साधान रहते थे, तीसरे लीला बहादूर स्री आग्या साहिब सादू रूप में रहे, जिनका कलसरी चुटा है, चोथे चोटे बाही थे दिब्याननद जी जो वेदानती हो गए थे, विद्वान थे, दिल्ली में पढ़ाते थे वेदान, बहुत त्यागी थे, ओ भी, चार भाई सब, कल चार भाई नहीं रहा गए, तीन पहले चले गए थे, कल स्री आग्या साहिब का भी सरीर चुट गया, उनका शिश मुझ छूटने के पहले, मन सबसे छूट जाए, यह साधना करने की जरूरत है, काल निर्दय है, किसी पर दया नहीं का आता है, यह साधो ही सरीर नहीं छोड़ेंगे, गिरस्त भी छोड़ेंगे, जब छोड़ना है, मरना है, जब अवस महबत करना जूटा, करिए भजन विचार इसे से रहिये रूठा, स्री निर्मल साहिब ने का है, जब मरना अवस्य है, तो मह करना जूटा है, इसलिए सब को मह त्यागना है, धाय की तरह गिरस्ति मेरा करके साधना करें, साहिब ने कहा है, बालग के रिदाय जो आपन जानत ना है, कमल पत रहें, संद जन रहें जगत के मावी, बालग के रिदाय जो आपन जानत ना है, दो उदारना है, कमल के पत्ते की तरह रहना कमल पानी में रह करके भी पानी से उपर रहता है ऐसे संसार में रह करके संसार से उपर रहा है दरिया से न्यारा रहा है दी से दरिया महा है ये भी साहब की आदिशा की है समुद्र में नदी में दरिया नाम समुद्र, दरिया नाम नदी, नदी समुद्र में रहे लेकिन उससे न्यारा रहे, दरिया से न्यारा रहे, देखे दरिया माई, संसार में रहते हुए संसार से असंग, ऐसा निरंतर साधना और विचार से अपने को बनाओ, कमाई करने से किसी दिशा में उन्नित होती है खेती में जो बिलकुल लगा रहता है उसकी खेती होती है ऐसे लोगों कि मैंने खेती देखी है जिनके पास बहुत थोड़ी जमीन थी पसु पालते थे खोब बढ़ियां बैल उनके होते थे कि उनको डंडा दिखाना नहीं पड़ता था रस्षी से थामना पड़ता था भागते रहते थे क्योंकि खोब खिलाए पिलाए मजबूत रहते थे और जितन खेती थोड़ी होती थी उसमें चुर मरते थे वह धूब, ठंडी, गर्मी जब काम हो सब कि सब माई पिला से ही डटे रहते थे तो थोड़ी जमीन में उनको काम भर के लिए खोब चकाचक और किसी के लिए खोब जमीनदार है बड़ी जमीन है लेकिन भूजी भांग भी नहीं खेत में होती है कामें नहीं है जब पूछे हरवाहा कहां बीच बूड़ी गए तिनके तहां जब कोई पूछा हरवाहा कहां गया है तो जानो बीच भी डूब गया अरे हरवाहाग जाए तुम भी जाओ कुदारी लेकर किनारे किनारे गोड़ो किसी भी काम में जब तक समर्पन नहोगा तब तक काम बनेगा नहीं साधना में समर्पन की जरूरत है देखो अभी एक सास्त्री संगीत में गया जा रहा था पाकिस्तान की महिला ने कभीर साहब का भजन गया है मैं राजकोट में था तो अनामिक शाह जैन जो मुझे बराबर बुला रहे हैं जो सौराष्ट विश्विद्याले के रसाइंस विभाग के अध्धक्ष हैं और बहुत प्रोड उसके विसे में विद्वाने देश विदेश बुलाए जाते हैं लक्चर के लिए लखनव आये थे तो वहीं से वह जुद्ध्या आगए की भाई देखें जो इद्यम बड़ा विबाद राम रहीम का करते हैं क्या है तो अपने शिश्यों के शाथा है जो उनकी पढ़िया विश्विद्य लेक्षिश्यत है तो किसी फुटपात पर मेरी पुस्तके कुछ पा गए खरीद लिए कबीर नाम देखकर फिर पढ़ने लगे तो कहें ये बिबाद से इस पुस्तक से कोई मतलब नहीं है ये पुस्तक किसकी लिखी है तो मुझे खोजने लगे साल खान में मेरा पता पाए मुझे संपरक के सब पुस्तके में आए और मेरा कालिकम राजकोट में सुरू के और कई का हर बर सब चलता है आपकी बाद राजकोट, जामनगर, पोरवंदर इस सम्में उन्होंने कार्जकरम करवाया तो राजकोट में वे कहते हैं जिदने डिगरी कॉलेज हैं हर जगा आपकी पुस्तक रखवानी है धीर धीर अखवा रहे हैं और लोग कहते आप अस्तानक जैन हैं आप कैसी बासा बोल ले हैं तो कहते अब मुझे अस्तानक कबीर समझे बहुत गंभीर हैं बहुत समझदार हैं गांधिबादी सुतन चिंतक, गंभीर कम बोलने वाले, विद्वान बहुत अच्छे हैं तो गाई में जा रहे थी सवराष्ट विश्विद्याले राजकोट में है उसमें भाष्ण देना था तो जा रहा था तो उन्होंने कहा कि बताया एक मुस्लिम महिला ने गाया है मैंने कहा सुनाओ तुरंद के सट लगा दिये बहुत अच्छा लगा तो पाकिस्तान की गाई कहा है अभी अभी भजन उसका चल ला था मैं धिर धिरे अपने कक्ष में सुन रहा था यहीं से परसार अब हरी है मैं नाएं जब मैं था तब हरी नहीं अब हरी है मैं नाएं प्रेम गली अतिसांकरी जामें दोन समाएं एक साखी का भी जब मैं था तब हरी नहीं जब मैं था तब हरी नहीं था अब हरी है अब मैं नहीं रहा गया आपका सकती जब मैं कह रहा है तो कैसे नहीं रहा गया यह लाक्षनिग मैं का मतलब हंकार अपने नाम रूप का हंकार भावतिक वस्तूं का हंकार जो था जब था तब हरी नहीं अब हरी है, अब ब्रह्म है, परमात्मा है, सुचता है, पवितरता है, आत्म शान्ती है, आत्म त्रिप्ति है, अब मैना है, अब श्रीर के नामरूप का हंकार नहीं रागे हैं, प्रेम की गली अतिसा करी है जहां में दो नसमाएं उसमें दो घुस्ते नहीं बनता है एके होगा या तो मैं रहूं या तो हरी रहे या तो दुनिया का अंकार रहे या तो ग्यान की दशा रहे जहां इच्छा के वहीं फरक हुआ जहां इच्छा किये तहां भक्ती में फरकोगा गुरु से कटोगे, संद से कटोगे ज्ञान से कटोगे, बोद से कटोगे जहां सांसारी के इच्छा किये सांसारी की इच्छा छोड़े गुरु से, संद से, बोद से, अपने से जुड़े गुरू और संथ से जुड़ने मतलब है अपने से जुड़ना हम स्वार्थी हैं गुरू संथ से हमें क्या परवा है क्यों हम गुरू संथ से जुड़ने अपने स्वार्थ के लिए जुड़ते हैं हमारा स्वार्थ है कि हम अपने में इस्थित हो जाएं अई मामूली नहीं है, सलिल धार नदियाब है, पाउं कहां ठारा है, नदी में जोर से पानी बहता है, पाउं कहां हाँ ठार सकता है, आधार चाहिए ठारने के, पहले तो बोध चाहिए, बोध देने वाला सद्गुरु है, और संत उसको पुष्ट करने वाले है, साद गुरू ये दो ही हमारे परम उपास से जो सादक सोचता हम तो गुरू को मानते हैं और साद हूँ क्या तो गुरू को भी नहीं मानता है वो गुरू को इसलिए मानता है कि गुरू को अगर नकार देगा तो रहेगा कहा इसलिए स्वार्थ से वो मानता है भौतिक स्वार्थ है गुरू सादु मिले तो गुरू मिले गुरू मिले तो सादु दोनों का फल एक है जहां होए भ्रह्म बादु गुरू और सादु एक रूप एक रूप गुर सादु का जिसे कल्यान में प्रिता होगी, गुरू में सरद्धा होगी, संत में सरद्धा होगी और गुरू और संत में सरद्धा, अज्याकारिता, समर्पन किसलिए है? अपने गर्ज के लिए, मेरी गर्ज है आत्म शानती चाहिए तो इस बात को कोई बताने वाला हो और उसके साहचर जिससे हमें प्रेणा मिले अब बताने वाला तो कोई है लेकिन अंडवंड़ रहता है तो बल नहीं मिलता है लगता है कि ज्ञान की बात कहने सुनने के लिए है गुरु भी कहते हैं लेकिन रह नहीं पाते हैं तो इसलिए कहने सुनने के लिए है, कहने सुनने मानन दाता है, इतना बहुत है, फिर प्रगत नहीं होती है, जब हम देखते हैं, कि नहीं कहते हैं और करते हैं वो ऐसे रहनी में, तब बल मिलता है, कि हम भी आगे बढ़ सकते हैं। जो उसलिए में रहते हो, तब साधक को बल मिलता है, और साधक बहुत जल्दी अपना काम करता है, करना चाहे तो, न करना चाहे तो अच्छे लोगों के पास में रहा करके नहीं करते हैं। और आगे ऐसे कैसे, कुछ लोग तो ऐसे रहा गे, उनकी सक्ति ही इतनी थी, सक्ति अपनी जगा नहीं पाये थे। कुछ लोग तो ऐसे हुए कुड़पटांग हो गए। तो अब क्या करें। बास बजाए फूक, बास में फूक मारो उधर निकल गया। इसलिए सिर्विशाल साहिब ने कहा है, वैरागवान के संग बिन होए नहीं वैराग, संगत हूँ फल ना मिले बिन साचा मन लाग, अपने मन को डारिके वैरागवान में लीन, कबहुन बादे ताहि को जो बंधन से हीन। वैरागवान की संगत के बिन है वैराग नहीं होता है, और संगत का भी फल नहीं मिलता है जब तक अपना मन समर्पित न किया जाए। इसलिए अपने मन का अहंकार अपने मन के अंसार करानी की चेष्टा छोड़कर निश्काम हो करके उनके मन में अपना मन मिला दे तब कल्यान हो गए तो समर्पन की जरूरत है दो एक गली में नहीं समा सकते क्योंकि प्रेम की गली सकरी है मन में संसार रहेगा तो अध्यात्म नहीं रहेगा संसार का मतलब संसारा सकती आ सकती गिरस्त विरक्त दोनों के लिए है व्यवहार है और व्यवहार में निश्काम रह करके साधना संभव है जितना निश्काम रहोगे उतना हलका रहोगे गवहार में काम करना पड़ता है और जरूरत पड़ती है बात करने की भी राय देने की राय लेने की एक जगा रहो उल्टा हो रहा है न राय दे कैसे बनेगा हार जाने की बात अलगे हार गे चलो भाई चुपरो जो नो होने दो, तो बिगडने के समय है, जितने लोग रहे हैं वो राय दे सकें, राय लिया जा सकें, विचार किया जा सकें, तब काम बनेगा, बिना राय की करना, मन मानी करना, गुरू हैं, मालिक हैं, मन मानी कर रहे हैं, बिगड जाएगा सब, राय होना चाहिए, सम्मत हो परसपर विचार होना चाहिए, परसपर संबाद होना चाहिए, तब काम होना चाहिए, इसलिए व्यवहार में बात सुनना होता है, सुनाना होता है, राय लेना देना होता है, विचार करना कराना होता है, इसकी जरूरत होती है, घर में जितने लोग हैं बैट करके आपस में व कोई नहीं समझ पा रहा है तो सम्ता समझा, उलच करके नहीं, आप जदा समझते हो तो भी आहंकार नहीं करो, समझा करको, कुछ लोगों का अंकार हो तो अब डारेक्ट एक अधम गुस्सा में कहेंगे, ढाट के कहेंगे, यह ठीक नहीं है, समझाओ की यह बात है, ढाटनीक जरूरते नहीं, समझाना है, ऐसा करने से ये घरवड़े है, ये नुक्सान होगा, टीबी बच्चा दे, टीबी मत देखो, क्यों टीबी पास बेटे हो, इससे काम नहीं बनेगा, टीबी देखता है, देख लेने दो, समय से बैठाओ, कहो बेटा, बहुत टीबी देखोगे, पढ़ नहीं पाओगे, क्योंकि टीबी में जो चीज आती है, उसे मनटक जाएगा, फिर आदत बन जाएगी, तो उस इक देखते रहोगे, पाठ टीबी से अलग हो जाएगा, और इतनी कुमल उम्र में टीबी बराबर देखोगे, तुम्हारे आँख की रोशनी भी खराब होगी, जो हानिया है, वो हानियों को धीरे से प्यार से समझाया जाएगा, और कुछ नहीं समझाया जाएगा, डांट रही खाली, कोई सफलता नहीं होने वाली, कहीं भी हो, सम इंजहा के बाद काना चाहिए, डांट तो बिलकुल वाहियात है, डांट तो एक परवाह में कभी हो जाता है, डांटे डांट है, एक गाय आपके पास हो, जो दूध तो न दे, बचड़ा भी न दे, पूच से मारे, पहर से मारे, सींग से मारे, तो ऐसी गाय कब तक गुरुवे कोई हो, पिता हो, बड़े हो, खाली डांट डांट है, कब तक अनुगामी लोग साएंगे, इसलिए डांट कोई अच्छी चीज नहीं है, हाँ कोई बारम बार बताते हुए नहीं माना, तो प्रवाह में डांट भी हो गया, कोई हर्ज नहीं है, पचास बार प्यार है, तो एक बार फटकार वो भी प्यार ही है, लेकिन यह ध्यान रखना चाहिए, कि समझाने की जरूरत है, प्रेम से समझाने की जरूरत है, हानलाब दिखाने की जरूरत है, हानलाब दिखाने के बाद भी कोई नहीं समझ पा रहा है, तो हार मानना तो जो होता है वो बिगड़ेगा, अब कितनी मात्रा में बिगड़ेगा, जितनी मात्रा में वो करेगा, उतनी मात्रा में बिगड़ेगा, उल्टा करेगा, उतनी मात्रा में बिगड़ेगा, उल्टा करेगा, उतनी मात्रा में बिगड़ेगा, गिरस्ती में विवस्ता है, ल लड़के से भी लोग अलग होते हैं, पत्नी से भी लोग अलग हो जाते हैं, यहारे दर्जे पर होता है, और बहुत कम होता है, ज्यादा तर तो एक सातरा के झेलना पड़ता है, संद समाज में फरक है, कोई ठीक ठाक नहीं चला है, तो समझाय जाता है, और वो ध्यान देता ह क्योंकि यहाँ सुधारने के लिए लोग आते हैं ग्रस्ती में सुधार लिगने नहीं आए पैदा हुए है जैसे है तैसे हैं और यहाँ के लोग सुधारने के लिए आए तो यहाँ सुधारना है नहीं सुधारना है तो चले जाएंगे अपने आप चले जाएंगे या कह दिये जाएंगे भाई चले जाओ जब तुम सुदर नहीं रहे तुछ जाओ घर में कहा कहा देंगे किस लड़ किस कहा देंगे और तो गला दबा करके हिस्सा लेगा इसलिए दोनों बहुत फरक तो ऐसा होता है और उसको सहना पड़ता है लेकिन ज़्यादा तर समझा करके बात की जाए तो सुधार होता सुधार के लिए समझना समझाना बहुत चरूरी जैसे कि प्रतिक्षुदाहरण है मठो में प्राय लोग कहते हैं महराज शांती नहीं मंद लोग मिलते हैं तो कहते हैं जब घूमता हूँ तो आनंदर आता है और मठ पर आता हूँ तो मंदुखी राता है इसका मतलब कोई अमुक कहा नहीं माना अमुक कहा नहीं माना उल्टा कर रहा है अंडबंड हो रहे हैं आपस में जगड रहे हैं, तो शिक्षा नहीं है, शिक्षा का अभाव है, शिक्षा होनी चाहिए, यहां का प्रयोग जो है, रोज दोनों टाइम्स दो दो घंटे बैठते हैं, सत्संग, शिक्षा, वदेश चलता है, वेसे भी ध्यान रखा जाता है, कोई बात हो समझाया जा जाता है, तो बहुत अंतर है, आपस में विबाद नहीं देखा जाता है, 60-70 लोग रहते हैं, मैं नहीं रहता हूं, तो भी 35-40 तक रहते हैं, लेकिन विबाद नहीं रहता है, अब सभाव उंच नीच तो होता है, सबका एक सभाव तो नहीं होगा, उत्तम मध्यम कनिष्ट भी होते हैं, कोई योग है, कोई कम योग है, तो सभाव तो सबका अलग-अलग रहता है, और अलग सभाव होने से कुछ वैसा बरताव, कुछ वैसी बोली भी कर सकते हैं, लेकिन आपस में विबाद नहीं रहता है, सब प्रेम से रहते हैं, और बहुत दिनों के बाद आता ह तब भी पता नहीं चलता है कि किसी सी विबाद हुआ है जगड़ा हुआ है, सब प्रेम से हैं, और काम जो करना होता है, मालों कोई काम हो रहा है, तो काम भी सब मिल के करते हैं, एक दम शौक से, प्रसन्न होकर, तो ये सत्संग, चिंतन, मनन का प्रभाव है, ये धिल हो जाए सद्गरन पढ़ना छोड़ दे, पढ़ाई लिखाई चूट जाए, सत्संग चूट जाए, आउपचारी खाली पाठोट थोड़ा कर लिए, और बस खाली ब्योहार, तो मन क्या होगा, बिगड़ेल मन ही है ना अधिकाल से, बिगड़ेगा, फिर जगड़ा जिंजड़, फ फिर प्रपंच, यही को लाएगा, क्योंकि यहां के मन से कहीं आकाज से थोड़े आया है, मन सुए ही है, परियोग जो बरत्मान में चला है, बढ़िया है, यह परियोग चलता रहे, बस ठीक रहेगा, और जो गड़वड होगे वो अपने आप छट जाएंगे, ठीक ठाक र जाता हूं, तो ऐसे कहने वाले मिले हैं, साहिब कफन बांत करके सिर पर आया हूं, लोट नहीं सकता, और चार दिन के बाद उचुपके से भाग जाते हैं, क्योंकि जोस रहता है, भणास निकली बस, गुबबारा से फुटा हवा निकला बस गए, और कुछ लोग कुछ दि आने वाले भी रहते हैं, और इस्तिर होके भी हैं, इसमें जितने बुजरुग हैं, यह भी करीब करीब बच्पन में आये थे, और साधना से हैं, और रोजरा रहे हैं, गुरुजी की सुरण में आया देखा, कितने लोग आये और गए, कितने लोग बस गए, और सरीर छोड के गए साधना लगे रहे आज भी है और आगे भी रहे गए जिनको हानलाब की सूझ है वो इस्थिर होके रहेंगे और साधना करेंगे अपनी शक्ति कंसार परगत करेंगे और जिनको हानलाब की सूझ बदल जाएगी वो भाग जाएगे वो तरहता है कहीं भी हो ग्रस्ति में भी रोज सत्संग करो, बैठो, सब को बैठा लो, ग्रंद सुनाओ, विचार सुनाओ, समझाओ, बदलेगा बातावरना। खास बात है इसके साथ साथ कि ब्यावहार मनमानी न करो, राय लेके करो, समझ बूच करके करो, तो बहुत कुछ संतुलन रहेगा। विचारों में फर्ग रहता है, समझा करके रास्ते पर लाओ, और साहन गत्ती रखने की जरूरत है, साहना पढ़ता है, उंच नीच भी बात आए तो साह लेना चाहिए, लडने से काम नहीं हो, लड़के ने उल्टा पल्टा का दिया, का दिया, का दिया, अब वह से जा करके अच्छा नहीं, चुप रहना चाहिए, अन्कूल समय देख करके, तब उसको काना चाहिए, कि वेटा इस सुभा नहीं देता, तुम्हारे मुझ से ऐसा निकलना है, जब अन्कूल समय रहा है, और गरम में रहा है, तो कहोगे, तो फिर और उल्टा हो जाएगा, बड़ा चक चारा पानी दीजिए, निवास दीजिए, बस कोई चिंता नहीं, लेकिन एक मनुस का बच्चा पाल करके निभाना बहुत मेहनत है, ये मनुस का बच्चा उफान सैतान करने वाला, महा इच्छा वाला, तमाम ख्वाइसों से भरा, पता नहीं कैसे कैसा उफान सैतानी करना चाहता है। इसलिए मनुस्व में देव भी हैं, दुष्ट भी हैं, और विनम्र भी हैं, साप विच्चु की तरह भी सुभावाले हैं, सभी प्रकार के लोग हैं। राय दे ले करके समता से चलना, अपने शरीर के लिए कम बस्तों का उप्योग करने के सोचना और करना। हम बड़े हैं, इसलिए हमारा खान पान कुछ और होना चाहिए, यह नहीं होना चाहिए। ग्रस्तों को भी मैं ऐसे जानता हूँ, कि उनका अलग भोजन बनता रहा है। बड़ियां चावल उनके लिए। उनके लिए इसपिसल चीज। और दो चार बच्चे हैं गर में और लोग हैं उनके लिए अलग। इक रस्तों में भी कोई-कोई होते हैं, यह अच्छा नहीं। विरक्तों में हो सकते हैं, यह गलत है। गुरू है महन्त हैं बड़े हैं पिता हैं तो उनके लिए सबकी लिए वह ए अपने लिए। और अपने जीवन गुजर के लिए सामान निष्थित रखना, निष्काम रहना, दूसरे कोस्रे देना, कटुनक कहना, मीठा बोलना, राय लेके काम करना, कोई किसी का हंकार जग जाए, तो अपना हंकार नजगाना, सुन लेना, और फिर धीरे से उसको बताना, कुल मिला करके साहना, साहना बहुत बड़ा धार्म है, आप सहोगे, तो दूसरे भी साहना सिखेगा, आप लड़ोगे, दूसरे भी अंकार जगेगा, अंकार से अंकार जगता है, विनम्रता से विनम्रता जगती है, एक आदमी अंकार भरा बचन बोला, दूसरा अंकार भरा उत्तर देता है, एक आदमी बिनम्र हो गया, तो दूसरा भी बिनम्र हो जाता है, कुल मिला करके सहना बहुत जरूरी, जो सहता है वही निभा सकता है, एक बाती भी आती है, जिम्मेदारी ना ले तो छुटी, जंजट कता है, लेकिन एक तो जिम्मेदारी सब को कुछ न कुछ रहती है, अपवाद सुरूर कोई जिम्मेदारी ना ले, निभ सकता है, लेकिन इसका मतलब नहीं कि जिम्मेदारी नहीं लिया तो उसका मन भी ठीक है, बिना जिम्मेदारी लिये, ये मन पता नहीं कहां कहां भटकाता रहेगा, कोई जिम्मेदारी नहीं है, और छुट्टा है, जिम जिम्मेदारी लेने से कोई सोतंद्र नहीं हो सकता है, जिम्मेदारी लेने से व्यक्तित और निखरता है, उसमें सहने का चांस पढ़ता है बारमबार, उच नीच इस्तितियां आते हैं, उनको निभाना पढ़ता है, और वही निभा सकता है जो बिनमर और सांसील है, और जित पत्थरों की रगड में मजबूत पत्थर चिकने बनते हैं, पत्थरों की रगड नहों तो चिकने नहीं बनेगे, और कच्छे पत्थर हैं रेत हो जाते हैं, ब्यवार की पृतकुलता में जो कच्छे मनवाले हैं बिखर जाते हैं, और पक्के मनवाले हैं वो चिकने हो जाते जिम्मेदारी लेने से, सेवा में लगने से, विक्तित तो अपना सुब्यवस्थित होता है, अब व्यवस्थित नहीं होता है, तो जिम्मेदारी निभाना चाहिए, सेवा करना चाहिए, लेकिन उसमें यह होना चाहिए कि अपना ध्यान, चिंतन, मनन, छुटे न, वो बना रहा है, कल्यान का काम जो विक्तिकत है, उसको धील न करें, और जिम्मेदारी काम भी लिए, सेवा भी करें, गिरस्त विरक्त कहीं भी हो साना जरूरी है सा करके ही समोह मेरा करके साधना संभाव है और समोह में ही सब कुराना पड़ता छोटा समोह बड़ा समोह एक विक्तिया और साथ में वही एक समोह हो गया और एक विक्ति ही परपंची है तो नाकुद्धम कर देगा, सौ लोग हैं, सरल हैं, कुछ और चन नहीं पड़ेगा, इसलिए कम लोग के साथ हैं, ज्यादा लोग के साथ हैं, यह अपना अलग मात्त है, साथ के बिना किसी जीवन चलता नहीं, और साथ में साहना, अकेले में कई ऐसे नैतिक गुण हैं, जिसकी जरूरत नहीं, अगर आदमी अकेले हैं, कई ऐसे नैतिक गुण हैं, जिसकी आवशक्ता ही नहीं, लेकिन जब दूसरा उपस्तित हुआ, तब अनेक नैतिक गुणों की आवशक्ता पड़ती है, सालेना, छमा कर देना, गम खाना, संतोष करना, बिनमर्ता से बोलना, यह दूसरा होगा, तभी तू करने जरूरत है, दूसरा आई नहीं तू क्या जरूरत है, और दूसरा सब के सामने रहता है, अकेले बैठेर हो, वहाँ दूसरे आ जाएंगे, अपने सरीर में जरूरत है, खाने पीने की जरूरत है, रहने बसने की जरूरत है, तो सारा लेना पड़ता है, परम बिरक्तों को सारा लेना पड़ता है, इसलिए कुल मिला करके, जो सांशील है, संतोषी है, अपने निर्वाह के लिए कम बस्तुव और सादा सरल बस्तुव में गुजर करने का विचार रखता और व्यावार करता है किसे से कुछ नहीं चाहता है दूसरे की सेवा करना चाहता है राय मानता है सरल रहता है वो परिवार में रहकर समाज में रहकर बहुत अच्छी साधना कर सकता है परिवार की जटलता मैंने पहले बताई कि वधिक जटल है लेकिन परिवार छोड़ करके भी काम थोड़त बनता है सबका परिवार में रहो और अनासक्त रहो परिवार में रह करके कुछ अपना ऐसा रखो निवास अलग तलग रखो और देन मनन के लिए जगा रखो रोज अद्धेन करो ध्यान करो चिंदन करो और घर की सिवा भी करो निर्मोहता बढ़ाओ मोह न करो किसी से सुद्ध प्यार सब के लिए है मोह की जरूरत नहीं मोह की फांसी से सब गरवड होता है कहीं मोह में चिपक गए तो जाएज ना जाएज चाहे जैसे हो वो ठीक है और जहां मोह नहीं है बैर है मोह होगा तो कहीं बैर करोगे तो उसमें अच्छे गुण भी है तो बुरा लगेगा इसलिए बैर प्रीत ये दोनों रोग है ये दोनों रोग छोड़ करके समता में रहने वाला इंसान साधना कर सकता है कुछ नचाहने वाला यह भोतिक भोग बिलकुल नचाहने वाला जहां रहता है वही उसके लिए आनन्द है घर में रहो किसी से कुछ नचाहो किसी से कुछ नचाहने से क्या दानपनी नहीं मिलेगा वो चाहना पड़ता है, तो सब बनाते हैं, खाते हैं, सब साथ में बैठते हैं, वो इस्पिसल चाहने की चेष्टा जो होती वहीं रोग होता है, कुछ अपने मन की बात, मनवाने की बात, चाहे उल्टा, चाहे सिधा, लेकिन सब हमारी बात मानें, हमें बड़ा मानें, चाहे जो हम कहा दें उसी को सब को मानना चाहिए भूल हो सकती कहीं हम से हम कहते हैं अगर लोग नहीं मानते हैं तो हमें पुनर विचार करना चाहिए दूसरे की बास सच हो सकती है उसको सुने और मनन करें सच है तो माने तो इस प्रकार नम्र रहने से कोई परिशानी नहीं हो सकती परिशानी तो अंकार से होती कामना बद्ध होने से होती कामना बद्ध हो गए अंकारी हो गए अपनी गलत धारणा कभी-कभी होती है अओ धारणा दूसरा न माने तो अपने बुरा लगता है लेकिन है गलत धारणा तो अपनी धरणा पर भी हम इसे विक्षा करनी चाहिए दूसरे को साहना यह सबसे बड़ी साधना है जो दूसरे को साह लेता है परिवार में रह करके वो साधना कर सकता है परिवार में न रहे यहाँ साधू में आ जाए यहाँ नसा है तो यहां भी नहीं साधना कर सकता, यहां भी साना पड़ेगा, किसी के सभाव है थोड़ा, डांट दिया, अब तुम सो जो आसाधो करके ऐसा कहते हैं, तब क्या करोगे, सभाव है डांट दिया, कोई एक सभाव है मीठा बोला, डांट दिया उसको भी डांटना नहीं लेकिन ड़ाट दिये तो उसको साह लेना है उईसे स्वेम नहीं लोटाना है तो यहा भी साना पढ़ेगा है साना हर जगा है बिना सहे नहीं बच गा स्री विशाल साहığ ने का सत्पत रहित सान जीव होईगा सत्पत में सान रहित जीव हो गया दुनियादारी में खोप साता है लात मुक्का और कहां जाए वहां से कहां जाएगा घर में पतनी बच्चे माता पिता साफ से लड़ाई जगडा मार कूट सब सह सह के वहीं रहाद मैं तो अधान दिया करता हूं एक सज्जन ने मुझसे कहा था कि महाराज मेरी पतनी ने पढ़े लिखे ग्रेजुवड उचे तपके के लोकिक द्रिष्टी से तो उनकी पतनी से मैंने कहा कि इनके साथ कैसे ने पढ़ता है कि महाराज कैसे बताओं इनको छोड़ दू तो दोसरे से संबंद करू तो आँ भी ने पढ़ने पढ़ेगा तो इनको छेल लहीं हूँ सुरज उपता है तो कोई की दिवार से छाय बनती है वो छाय अंदरे सदेव रहती कभी बाहर नहीं जाती ग्रस्त को चाहिए कि अपनी छाय अंदर रखे बाहर नहीं जाने दे घर में कुछ हो गया उचनी साले और बाटते फिरते हैं मूर्खता की बात और हंसेंगे लोग कितने नोग तो आनंदाता है किसी काम बिगड़े तो आनंदाता है तो इसलिए बाटना नहीं चाहिए साले ना चाहिए ऐसे समाज में भी है, संद समाज में भी है मान लोग किसे से उचा नहीं चाहो गया तो साले उसको काता न फिरे किसी भी समूँ में कोई रहता है तो समूँ की इच्चत रखनी चाहे समूँ की बात दूसरी जगर नहीं कहना चाहे तो साह लेना, गम खाना, छमा करना अपने लिए इस विसल की इच्छा न रखना, किसी बात में नमर रहना, ये सब सद्गुण ऐसे हैं कि जिस छेत्र में आप रहें, वहीं सुखी रहेंगे और इसको छोड़ करके, कोई विरक्ते होके आके सादू समाज में रहे तो यहां भी जगड़ना चाहेगा, और कुछ दिन में भाग जाएगा, तो कहेगा देख लिया वहां भी बायराग नहीं है, तो बायराग किसी कमर में रखा है अरे उसकी खुदे बायराग नहीं था, दोसे देखने को उसकी परविर्द थी किसी जीवनमुक्त संद के पास जाए तो आप क्या देखेंगे, उसका सरीर देखेंगे, उसके कपड़े देखेंगे, खाना पीना देखेंगे, बात बेवहार देखेंगे, यही तो देखेंगे उसके अंदर की इस्थित आप कैसे जानाएंगे, और सामान बाते तो वैसे सब करते वैसे उसको भी करना पड़ता है, इसलिए दूसरे को समझना भी सरल नहीं है, इसलिए बड़े-बड़े पुरसों को भी लोग समझ नहीं पाते हैं, हमें अपने को समझ लेना चाहिए त दूसरे गल्ति यह तो सुधारएगा, हमाई जिम्यदारी नहीं हम अपनी गल्ती देख हैं और सुधार रहें, जो अपनी गल्तियों को देखता हैं उसका सब काम बन जाता है, वो दूसरे क लिए भी मीठा रहता है, क्योंकि सादक वही है जो विनम्र हो, निशकामी हो, नि और ये गुण जिसके पास है अकेले में रहे तो आनंद दो में रहे तो आनंद दस में रहे तो आनंद अकेले में रहते रहते भी अकेले में इंसान नहीं रहता है लोगों के साथ मेराना पढ़ता है तो हाँ जरूरी पढ़ता है एक महत्मा जरे बड़े बुद्यमान थे और बड़ बोल थे तो वेटे थे एक सजजन आए तो उंसे जरा बढ़के बात कर दि तो मैंने कहा कि आप, उजब चला गया तो मैंने कहा, आप ये कैसी बोल देते है कि हाँ मै इसे बोल देता हूं एक भगत की हां था तो मैंने कहा भगस सें कि तुम ब्योकूप हो तो उसने कहा साहब आप भी ब्योकूप हो हम कहें तब क्या इजित रहा गई आपकी तो कुछ लोग बड़ बोले होते यह ठीक नहीं बाई छोड़ दे अभिमानी यह साहब का भजन है बाणी छोड़ दे अभिमानी अभिमानी बचन मत बोल नम रहो के बोल हर आदमी शराब जैसे पीए है अपता नहीं कब क्या नशा चढ़ रहता है कब क्या निकल जाए ठिकाना नहीं इसी लिए जिन्दगी को जो समझा जिन्दगी को रोता है एक कवाली की खड़ी बड़ी अच्छी लगती है मुझे कवालीयां तीन-चार गाई है वो पूरक पूरा अम्रत है जिन्दगी को जो समझा जिन्दगी को रोता है साधना करो अपने को देखो दूसरे को देखने को गुंजाइस नहीं है नशा में डूबे हो यह नशा पता नहीं मुक्से क्या निकलवा दे कब यतरतत्र भटका दे बिनम्र हो करके अपने को जो निरंतर देखता है कहीं भी साधना कर सकता है ग्रष्टि में रहते हुए जटिलता यही है जो मैंने कहा था बुनियाधी बेद, विबाख से ग्रष्टि बनती है, वैराँ दृरक्ति बनती है, पत्-पति इकाथे होते हैं राग भस। गुरों से सिकठे होते हैं वाइराग बस इसलिए बुनियादी फर्क है लेकिन गिरस्ती मेरह करके रागे मात्र करोगे पीड़क पीड़ा होगी राग तो इसलिए कर रहे हैं कि वाइराग नहीं है लेकिन जब कर लिए तब तो कच्च चिठ्ठा सामने आ गया अब समझो उस बड़ा अक्रषण है नऔर नारी का अंग हे मिलन आथस मिलन में क्या होता है जब छ़ buna नहीं बेताब हो गे अम नर का बिना नहीं रह पा रहे हैं या नारी बिना नहीं रह पा रहे हैं तो इस दृतृत में कोई छुतंधता तो नहीं ए उआई सुक तो नहीं होगी पिवस पच्चाताप हुआ, अपने सी घ्रणा हुई, वाशना मजबूत हुई, फिर तरशना खीच रही है, कौन सुख है? इसका पिसलेशन करो, देखो, क्या उसमें है? ग्रस्ती का एक जो मूल आधार है, मूल फल है, वो संतान है, इसलिए पत्पतनी कठ्ठी होए कि बच्चा हो जाए, अब बच्चा हो गया, अब और क्या चाहिए, नहीं बच्चा हुआ, तो जन्जट कटी, एक जन्जट में पड़े, दूसरी जन्जट में नहीं पड़े, यते मेरी बातों से आप लोगों को गुसा आज सकता है, लेकिन फिर भी उसका विसलेशन करेंगे, तो सही ल लड़का है, लेकिन निभाना तो पड़ेगा, कहीं गलत लड़का मिला, तब तो सरकुटवूल करो, और सही मिल गया, तो भी उसको पढ़ाओ, लिखाओ, साधी विभाग करो, घर गिरस्ती बसाओ, उसी में अपनी मट्टी पलीद करो, कौन फाइदा होगा है, और नहीं जन्जट कटी, एक मोहताय पत्पत्नी को भी विचार करके, मिटा करके साधनम लग जाते, तो जिनको बच्चे नहों अपने का भागा ना समझे, सवभाग साली समझे, वे समझे, आधी जन्जट हुए है, आधी जन्जट बच गई, परकृत ने बचा दिया, और साधनमे अब जन्जट हुए गई दूसरी भी निभावे, क्या करेंगे, उसका भी आनन्द देख लिए, बाल बच्चों का बड़ा आनन्द, छुट छुटे बच्चे प्यार करो, जब जमान हुए पास में बैठते नहीं है, तो बड़ा खराब लगता है, दोस्के ओल बच्चों क उनका रंग है, समय है, अपने मन को मारना है, तो जहाँ जहाँ आकर्षन है, वहाँ वहाँ पहुचते जाओ, पोल पट्टी खुलती चली जाएगी, मान्ती के लिए मारा मारी, लेकिन जब मान्त होगे, तब पोल पट्टी खुल गई, आउन ही कुग्रण होती है, इसी के के लिए मारा मारी कर रहा था, गुरु बनने के लिए बड़ी लाल सा, महा भोला पन, गुरु बन करके क्या फाइदा हो गया, नुक्सान के सिवा गुरु बनने में फाइदा नहीं, अपने को पुण सुबस कर ले, तभी दूसरे को निभाने के चक्कर में पड़े, नहीं जहांतक आकर्षन है संसार का, भंगार है उसमें, भंगार, हर चीज का विशलेशन करो, अपना उद्धर्त भी होगा जब विशलेशन करो, विशलेशन नकरो, विशलेशन नकरो, वैसे चुपचाप पड़े रहो, समय बीती आएगा, गंदगी में, तो गरस्ति इसलिए बस बसाये क्योंकि बिना गरस्ति बसायरा नहीं पाते थे अब गरस्ति बसालिए गुल देख लिए तो अनासक्त बनो बगए हर चीज से अपने को निर्म हो करो और परिवार वालों की रक्शा करो मोह न करो साधना में लगो तो कुल मिला करके जो बिनम्र रहेगा, निश्काम रहेगा, सह लेगा, वो लोगों को निभा भी लेगा, और अपनी साधना भी कर लेगा और जो अहंकारी रहेगा, सकामी रहेगा, असांसीर रहेगा, वो तो बस वैसे है कि जाड़ीदार काटे में उलज-उलज कर जीवन भर मरेगा बहुत लोग ऐसे हैं, अधिक्तम लोग ऐसे हैं, कि उलज-उलज के मरते हैं, विवेगवान उलजते नहीं, सम्हाल की चलते हैं, नम्र हो जाते हैं, अपने ही बच्चे से, अपनी ही पतनी से, अपने पत से, अपने लोगों से नम्र हो जाते हैं, सा लेते हैं, बचा लेते उनकी साधना चलते है तो इसलिए पारिवारिक जीवन में रहते हुए भी साधना कैसे करें निश्काम निर्मान बनकर सुद्ध प्रेम का वर्ताव करते हुए मौ को जीत कर निश्काम निर्मान रहकर पारिवारिक जीवन में रहते हुए भी साधना की जा सकती है झाल झाल झाल